नमस्कार, मैं कशिश और स्वागत है आपका NEXT9NEWS में। देखा जाए तो atique ahmed और उनके भाई अशरद की जिस तरीके से यहाँ पर हत्या कर दी गई थी प्रयागराज में, जब पुलिस की सुरक्षा के बीच में वो लोग मौजूद थे, सामने मीडिया कर्मी थे, तो उस खबर ने सनसनी फैला दी पूरे ही इलाके में। अब कहीं ना कहीं आपने वो वीडियो देखी होगी जिसमें जो शूटर है, तीन शूटर उसमें बताए गए हैं, जिसमें से एक शूटर atique ahmed के एकदम करीब आता है और यहाँ पर रखकर बंदूक चलाता है, जिसके बाद atique ahmed की मौके पर ही निधन हो जाता है और उसके बाद उनके भाई अशरद का भी निधन हो जाता है और उसके बाद धम धम करके लगातार गोलियाँ बरसते हुए नजर आती हैं। लेकिन अब देखा जाए कि इसमें अब राजनीति भी शुरू हो चुकी है। राजनीति वैसे पहले से शुरू थी, लेकिन अब तुल पकड़ लिया गया है। देखा जाए यहाँ पर तो अखिलेश यादव तो लगातार कहीं ना कहीं योगी सरकार पर हमलावर होते हुए नजर आ रहे थे, लेकिन अब यहाँ पर कांग्रेस पार्टी पूरी तरीके से मैदान में उतर आई है। उधर से और भी अलग-अलग पार्टियां मैदान में उतरी हैं। लेकिन हम बात करें इस खास खबर में कपिल सिब्बल की, जो बहुत ही वरिष्ठ और बहुत ही उम्दा वकील है, उन्होंने भी अपनी बात कही। उन्होंने कहा कि जो हुआ उस दिन, वो उसमें दो लोगों की दो हत्याएं हुई है। अब आप लोग सोच रहे होंगे कि दो हत्या तो हुई है atique ahmed की, उनके भाई अशरद की, लेकिन अब यहाँ पर कपिल सिब्बल का क्या क्या कहना है वो मैं आपको बता देती हूँ। उन्होंने कहा कि एक हत्या तो यहाँ पर हुई है अशरद और अतीक की, और दूसरी हत्या यहाँ पर जो हुई है वो हुई है रूल ऑफ लॉ की, यानी कि पुलिस साथ में थी और उसके बाद यहाँ पर ये सब हो गया, तो आखिरकार किसकी कमी मानी जाए, ये सवाल यहाँ पर कपिल सिब्बल ने खड़ा कर दिया। साथ ही साथ देखा जाए कि यहाँ पर atique ahmed पे सौ लगभग केस दर्ज थे और उसके बाद यहाँ पर जब उमेश पाल, उससे पहले राजू पाल की हत्या, फिर उमेश पाल की हत्या, तो इस मामले में बुरी तरह फंसे हुए atique ahmed सबसे पहले साबरमती जाते हैं, फिर प्रयागराज। उसके बाद उनको प्रयागराज में डर लगता है, तब वो साबरमती जाने की बात करते हैं, लेकिन एक बार फिर से मेडिकल जांच के लिए उन्हें लाया गया और उसके बाद यहाँ पर प्रयागराज में क्या हुआ वो सबने देखा अपनी आंखों से। लेकिन साथ ही साथ अगर देखा जाए यहाँ पर तो अब जो शाइस्ता परवीन है उनको भी लेकर तमाम तरीके की जानकारियां सामने आ रही है। माना ये जा रहा है कि वो सरेंडर कर सकते हैं, लेकिन कब तक करेगी ये सवाल बना हुआ है। इसके अलावा ये देखा जाए यहाँ पर कि उनके बेटे, अ, जो थे यहाँ पर असरद और साथ ही साथ यहाँ पर और भी लोग थे, तो उनके, उनके साथ साथ यहाँ पर जो गुड्डू थे शूटर, उनका पहले ही दिन एनकाउंटर कर दिया गया था। और atique ahmed ने गुजारिश की थी कि, अ, जब उन्हें दफन किया जाए, यानी उनके बेटे को दफन किया जाए, तो एक अंतिम झलक दिखा दी जाए, लेकिन इस बात को खारिज कर दिया गया। अब यहाँ पर जब शाइस्ता परवीन की बात आई, जब atique ahmed को दफनाया जा रहा है, तब शाइस्ता परवीन को भी वो सामने ही नहीं आ रही। एक तरफ सरेंडर करने की बात करिए, दूसरी तरफ सामने नहीं आ रही, तो तमाम तरीके के सवाल यहाँ पर खड़े हो रहे हैं। लेकिन देखा जाए कि दो दिन के लिए इंटरनेट सेवाएं बंद कर दी गई है प्रयागराज में, धारा 144 लगा दी गई। जब ये मामला हुआ उसी रात CM योगी ने अहम बैठक बुलाई, उसमें तमाम नेता, तमाम विधायक सभी लोग मौजूद थे और क्या हुआ, कैसे हुआ, इस तीन सारी बातों की जांच पड़ताल शुरू हो गई। अब तीन लोग बताए गए हैं, जिसमें से कहा गया है एक 18 साल का, एक 22 साल का, एक 23 साल का और 14 दिन की न्यायिक हिरासत में उनको रखा गया है। लेकिन अब देखना यह है कि आखिर आगे होता क्या है और कौन-कौन से नेता इसमें कूद कर इस पर टिप्पणी करते हैं और योगी सरकार के खिलाफ किस तरीके से मोर्चा खोलते हैं। अब इस पर अपनी राय जरूर दीजिएगा। तमाम ऐसी खबरों के लिए देखते रहिए NEXT9NEWS।